Corn capsicum curry एक हेल्दी और स्वादिष्ट सब्जी में से एक है। आज की रेसिपी में हम जानेंगे कि रेस्टोरेंट में किस तरह से corn capsicum curry बनाई जाती है। सबसे पहले हांडी या फिर कढ़ाई में जाएगा तीन से चार टेबलस्पून तेल और इसी के साथ जाएगा दो टेबलस्पून बटर। अब बटर को मध्यम आंच पे अच्छे से मेल्ट करेंगे। जैसे ही बटर मेल्ट होने लगे जाएगा एक टीस्पून जीरा, एक बड़ी इलायची, सब्जी में स्मोकी फ्लेवर देने के लिए इसे जरूर से डालिएगा, और एक तेज पत्ता। अब तीनों को क्विक स्टर कर लेंगे दस से पंद्रह सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे। फिर इसमें जाएगी पांच कलियां लहसुन की बारीक कटी हुई और एक इंच जितना अदरक बारीक कटा हुआ। अब अदरक और लहसुन को लगातार चलाते हुए तीस सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे। अदरक लहसुन को थोड़ा भून लेने के बाद इसमें जाएगी एक मीडियम साइज की प्याज की प्यूरी। अब प्याज को लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भुनेंगे। सब्जी में बढ़िया टेक्सचर लाने के लिए यहाँ पे आप प्याज की प्यूरी बनाकर ही डालिएगा। एक बार प्याज अच्छे से भून जाए फिर इसमें जाएंगे तीन मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी। अब कुकिंग प्रोसेस को थोड़ा फास्ट करने के लिए इसमें जाएगा नमक, नमक स्वाद अनुसार। अब यहाँ पे टमाटर को लगातार चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे और तब तक भुनेंगे जब तक कि टमाटर में से साइड से तेल छूटने ना लगे। और ये देखिए टमाटर जो है वो अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें जाएगा कॉर्न का लवली पार्टनर कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च दो सौ ग्राम डालेंगे। शिमला मिर्च को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट के डालिएगा। अब शिमला मिर्च को भुने हुए टमाटर के साथ दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दो मिनट के बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा पानी, तकरीबन चार से पाँच टेबलस्पून जितना, क्योंकि यहाँ पे सब्जी को हमें ढककर पकाना है जब तक कि शिमला मिर्च अस्सी परसेंट जितनी पक ना जाए। पर ध्यान रहे शिमला मिर्च को पूरी तरह से पकाना नहीं है, हल्की सी कसर उसमें रहनी चाहिए। अब हांडी को ढक्कन से ढक देंगे और सब्जी को थोड़ा पकने देंगे। और ये देखिए सब्जी जो है वो अस्सी परसेंट जितनी पक चुकी है, पर ध्यान रहे सब्जी को ओवरकुक नहीं करना है, हल्की सी इसमें कसर रहनी चाहिए, तभी जाके सब्जी खाने का मजा आएगा। अब इसमें जाएगी काजू की पेस्ट। पंद्रह जितने काजू को तीन टेबलस्पून गुनगुने पानी में तीस मिनट के लिए भिगो दे। उसके बाद भिगोए हुए पानी के साथ काजू को मिक्सी में डाल के इस तरह की पेस्ट बना ले। और इसी के साथ डालेंगे इस सब्जी का स्टार इंग्रेडिएंट चीज। डालेंगे one fourth cup mozzarella cheese. Cheese को इस तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा। अब दोनों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर चीज़ को यहाँ पे थोड़ा सा पकाएंगे जब तक कि ये पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। जब चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए फिर इसमें जाएंगे सूखे मसाले। डालेंगे हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, one four teaspoon kitchen king masala और तुरंत ही डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून पानी। अब इन सभी मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए फिर इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए दो मिनट तक पकाएंगे। जब मसाले अच्छे से भून जाए फिर इसमें जाएंगे तीन cup boiled American sweet corn. अब मकई के दाने को एक बार ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस सब्जी को बनाने के लिए आपको स्वीट अमेरिकन कॉर्न ही लेने हैं, यानी देसी मकई का इस्तेमाल नहीं करना है। और ये देखिए मकई के दाने अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स हो गए हैं। यहाँ पे मुझे सब्जी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं डाल रहा हूँ एक कप जितना पानी। अब सब्जी को फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर गैस की फ्लेम को धीमी कर देनी है, क्योंकि यहाँ पे सब्जी को हम ढककर दस मिनट के लिए पकाएंगे ताकि सभी मसालों की फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। अब आखिर में जाएगा खूब सारा कटा हुआ धनिया। अभी सब्जी की ग्रेवी थोड़ी आपको पतली लग रही होगी, पर कोई बात नहीं, जैसे ही थोड़ी ये ठंडी होगी ये सही कंसिस्टेंसी पे आ जाएगी। इस सब्जी को आप घर की बनी गर्मा गर्म फुल्का रोटी या फिर प्लेन पराठे के साथ मजे ले। तो लीजिए सुपर टेस्टी, स्वाद की guarantee restaurant style corn capsicum curry बनकर तैयार है। Thank you for watching.